नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड, चैनल पर फर्स्ट बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करेगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि चैनल के द्वारा आपको रोजाना होमगार्ड्स, आंगनबाड़ी और दोस्तों एजुकेशनल न्यूज़ से जुड़ी जो भी अपडेट आती है वो सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। भले ही दोस्तों आप भारत के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, आपको अपने स्टेट से जुड़ी प्रत्येक खबर की अपडेट सबसे पहले आपको मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आज हो चुकी है होमगार्ड की जो अपडेट है वो 9-जनवरी-2020 की ब्रेकिंग न्यूज। वेतन न मिलने से मौत। दोस्तों बहुत ही बड़ी दुख खबरी आप देख सकते हो कि वेतन न मिलने से होमगार्ड जवान की मौत, आखिर कब तक मिलेगा वेतन? यूपी होमगार्ड वेतन अपडेट देश के सभी राज्यों के लिए मुख्य समाचार और जरूरी खबरों की अपडेट है। तो जो भी होमगार्ड जवान इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बिना स्किप किए देखे, साथ ही वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने होमगार्ड जवानों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहली अपडेट आप देख सकते हो आर्थिक तंगी से जूझ रहे होमगार्ड की बीमारी से हो गई है मौत। दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट आप देख सकते हो, दिल दहलाने वाली खबर है कि नव भारत टाइम्स से हमें अपडेट मिली है, आर्थिक तंगी से जूझ रहे होमगार्ड की बीमारी से हुई है मौत। दोस्तों आप ये निगोहा से हमें अपडेट मिली है, गोसाईगंज स्थित जिला जेल में तैनात निगोहा के कुर्मिक खेड़ा गांव निवासी एक होमगार्ड का बीमारी के बाद निधन हो गया। परिवारजनों का आरोप था कि तीन माह से उन्हें वेतन नहीं मिल रहा था, इस वजह से इलाज के अभाव में होमगार्ड की मौत हुई है। इस बात से नाराज परिवारजनों ने और ग्रामीणों ने मुआवजा की मांग की और हंगामा भी किया है। अंतिम संस्कार न करने पर अड़ गए। देर शाम एसडीएम मोहनलालगंज की मौजूदगी में अंतिम संस्कार भी हो सका है। कुर्मिन खेड़ा गांव निवासी संकटा प्रसाद बावन साल इसकी उम्र है, जो उन्नीस सौ उन्नबे में होमगार्ड के पद पर भर्ती हुए थे और इनकी आर्थिक तंगी स्थिति ठीक नहीं थी। यह होमगार्ड घर के बाहर कच्ची दीवारों पर टीन शेड रखकर परिवार के साथ गुजारा कर रहा था। संकटा प्रसाद दो महीने से गोसाईगंज स्थित जिला जेल में तैनात थे और पत्नी शीला देवी का कहना है कि होमगार्ड ड्यूटी घोटाले को लेकर पिछले तीन महीनों से जांच चल रही है। इस कारण तीन महीने से उनके पति को वेतन नहीं मिला है। वेतन न मिलने पर संकटा प्रसाद की आर्थिक स्थिति और कमजोर हो गई और परिवार चलाना मुश्किल हो गया। इसके अलावा संकटा प्रसाद पिछले कई दिनों से बीमार भी थे। जो पैसा था वह बीमारी में खर्च हो गया, उधारी मांगकर इलाज करवाया नहीं जा रहा था। तो फ्रेंड्स आप देखते हो बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आई है कि आर्थिक तंगी से जूझ रहे होमगार्ड जवान की मौत, आखिर तक सरकार कब तक इन होमगार्ड जवानों को वेतन नहीं देगी। बढ़ते अगली अपडेट की और अगली अपडेट आप देखो बॉर्डर होमगार्ड के प्रस्ताव को केंद्र की हरी झंडी, राज्य की मंजूरी का इंतजार है। दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट आप देख सकते हो फ्रेंड्स, राजस्थान के अलवर से हमें मिली है कि सरिस्का बाघ परियोजना की सुरक्षा के लिए बॉर्डर होमगार्ड लगाने के प्रस्ताव को केंद्र की स्वीकृति मिल चुकी है, लेकिन अभी तक राज्य की मंजूरी का इंतजार बाकी है। वन कर्मियों की निरंतर घटती संख्या के चलते सरिस्का को सुरक्षा के लिए करीब नब्बे बॉर्डर होमगार्ड की दरकार है। हालांकि सरिस्का को मांग अनुरूप पर नागरिकता सुरक्षा के लिए स्वयं सेवक भी मिल सके। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही बड़ी अपडेट है राजस्थान के सरिस्का जो अभ्यारण्य है उसके लिए कि बॉर्डर होमगार्ड के लिए प्रस्ताव को केंद्र की हरी झंडी मिल चुकी है, साथ ही राज्य की मंजूरी का अब है इंतजार है।
बढ़ते अगली अपडेट की और अगली अपडेट आप देखो नोएडा से हमें मिली कि चार माह से होमगार्डों को नहीं मिली सैलरी, बोले बच्चों का दूध तक बंद करना पड़ा है। दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट आप देख सकते हो, मैं बता देता हूँ हाईलाइट्स के माध्यम से कि घोटाले की जांच के कारण नहीं मिल रहा है वेतन। सामने आया था होमगार्डों की ड्यूटी में घोटाला, आर्थिक परेशानी से जूझ रहे हैं होमगार्ड। नोएडा गौतम बुद्ध नगर में होमगार्डों की ड्यूटी में घोटाला सामने आया है और इसमें फर्जी मस्टरोल और थाने की फर्जी मोहर का इस्तेमाल कर सरकार को करोड़ों रुपए का चूना लगाया गया था। इसकी जांच की जा रही है। इस जांच के कारण होमगार्ड को पिछले चार माह से वेतन नहीं मिल पा रहा है। इस कारण होमगार्ड आर्थिक परेशानी से जूझ रहे हैं। डीएम कार्यालय पर किया था प्रदर्शन। इसको लेकर होमगार्ड ने डीएम कार्यालय पर प्रदर्शन कर अपनी मांग रखी, लेकिन अब तक कुछ नहीं हो पाया है। और अब होमगार्ड प्रवीण रोहिला ने सोशल मीडिया के माध्यम से अपनी आर्थिक स्थिति का वर्णन करते हुए डीएम से समस्या को तत्काल हल किए जाने की मांग की है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इस प्रवीण रोहिला ने जो ट्विटर के माध्यम से कहा है कि सर अब तो आप हमारी परेशानी समझो, होमगार्ड की हम कितना परेशान है, कोई और रोजगार है ही नहीं हमारे, अब आप लगाओ के महीने हो गए हैं वेतन को, बच्चों की फीस भी नहीं मिली है, दूध के खाने के बिजली के खर्चे भी नहीं चल रहे हैं। दोस्तों ये ट्वीट के माध्यम से इन्होंने अपनी प्रमुख मांगे रखी है। और ये अगली अपडेट आप इसको वेतन नहीं मिला, होमगार्ड जवान की गई है जान। ये दोस्तों आर्थिक तंगी से जूझ रहे निगवा के होमगार्ड संकटा प्रसाद जो बावन साल की उम्र के थे, उनकी जो वेतन नहीं मिलने से आर्थिक तंगी से इनकी होमगार्ड जवान की जो जान चली गई है। इसकी अपडेट आपको पहली वाली वीडियो में मिल गई होगी। और अगली अपडेट आप देखो, राजस्थान पुलिस में एसआई व प्लाटून कमांडर के पदों पर विज्ञप्ति जारी, यहां से करें महत्वपूर्ण जानकारी अपडेट है। इसके बारे में अलग से वीडियो आने वाली है, तो प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। तो फ्रेंड्स ये थी पूरी अपडेट आज की जो प्रमुख होमगार्ड से जुड़ी जो प्रमुख खबरों की अपडेट थी वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल गई होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करके अपने आंगनबाड़ी अन्य होमगार्ड जवान के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat. Thanks for you watching my video.